Hello friends, welcome to my channel Spirit Education. This is Sujata. Friends, हम Grammar में Homophones कर रहे हैं। क्लास इंपॉर्टेंट है। ओके फ्रेंड्स, एंड तक जरूर देखिएगा, बीच में स्किप नहीं करना। ओके फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। Let's start. Eminent आज का हमारा वर्ड है और इमिनेंट से रिलेटेड मैं सभी वर्ड्स लेकर आई हूँ। Homophones इंपॉर्टेंट है जो ये मैं आपको करा रही हूँ फ्रेंड्स, सभी मैं आपको कंप्लीट करा दूँगी Homophones से जो सीरीज वाइज मैं आपको करा रही हूँ। ओके फ्रेंड, तो आप इनको नोट डाउन जरूर करिएगा, वर्ड्स को, सभी इंपॉर्टेंट है। एमिनेंट का मीनिंग होता है फेमस, प्रसिद्ध होना। Eminent, E M I N E N T, eminent का मीनिंग होता है फेमस। और नेक्स्ट इमिनेंट का I double M I N E N T, इसमें इमिनेंट आता है, ई आता है और इसमें आई आता है। I double M I N E N T, imminent का मीनिंग होता है इस इम्पेंडिंग, एडजेसेंट। और नेक्स्ट इमिनेंट होता है, ये होता है प्रेजेंट एवरीवेयर। ओके फ्रेंड, तो आइए पहले फर्स्ट वर्ड को देखते हैं। इमिनेंट का मीनिंग होता है फेमस और Shakespeare was eminent playwright. कि शेक्सपियर क्या थे, एक इमिनेंट प्ले राइट थे, एक फेमस नाटककार थे। ओके फ्रेंड, तो आप देख सकते हैं इमिनेंट का मीनिंग क्या हुआ, फेमस। और वर्ड को जरूर ध्यान रखेंगे, जो स्पेलिंग है स्पेलिंग को ध्यान रखेंगे, इनका मीनिंग क्या है। ओके फ्रेंड, तो फर्स्ट वर्ड का हमने देखा कि इमिनेंट का मीनिंग होता है famous. Shakespeare was an eminent playwright, कि शेक्सपियर एक प्रसिद्ध नाटककार थे। ओके फ्रेंड, नेक्स्ट वर्ड है imminent, I double M I N E N T, imminent. Imminent का मीनिंग होता है इम्पेंडिंग, एडजेसेंट। एडजेसेंट जैसे हमने लास्ट क्लास में भी पढ़ा था, एडजेसेंट कहते हैं नज़दीक के लिए आता है, जो करीबी होता है, नज़दीक होता है, आसन होता है। इम्पेंडिंग इसका वर्ड है, ये दोनों सिनोनियम है, सिनोनियम है इसके इमिनेंट के। इमिनेंट, इमिनेंट का मीनिंग हुआ आसन, जो कुछ जो होने वाला है, जल्द ही घटित होने वाला है और कुछ घटने वाला है, कुछ होने वाला है। जैसे हम कह देते हैं कि हमारे सर पर है, कि हमारे एग्ज़ाम हमारे क्या है, सर पर है, कि सर पर का मीनिंग होता है कि एटलीस्ट होने वाला है, जल्दी होने वाला है। तो आइए एग्जाम्पल से और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। We are awaiting their imminent arrival, we are awaiting their imminent arrival, कि हम अवेटिंग, हम प्रतीक्षा कर रहे हैं, their imminent arrival, उनके जल्दी ही पहुंचने की प्रतीक्षा कर रहे हैं। अराइवल कहते हैं पहुंचने के लिए, उनके आगमन की हम जल्दी प्रतीक्षा करें कि वो शीघ्र ही पहुंचने वाले हैं। ओके फ्रेंड, तो ये इमिनेंट आता है जल्दी के लिए, कि कुछ जल्दी घटित होने वाला है, कुछ पास में होने को है, उसके लिए वर्ड आता है इमिनेंट। I hope आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा इमिनेंट का मीनिंग। ओके फ्रेंड, और नेक्स्ट वर्ड है हमारा इमानेंट। इमिनेंट हमने देख ली दोनों वर्ड। इमानेंट, इमानेंट का मीनिंग होता है प्रेजेंट एवरीवेयर, जो सब जगह उपस्थित होता है, जो क्या होता है परमानेंट होता है, सब जगह उपस्थित होता है, उसके लिए वर्ड आता है immanent, I double M A N E N T. तो इमानेंट से आपने तीन वर्ड देखे हैं, तीनों की स्पेलिंग आप जरूर ध्यान रखना फ्रेंड्स। इमानेंट का मीनिंग होता है present everywhere. Divine force is immanent in universe. Divine force जो होती है, दैवीय शक्ति, is immanent in universe, universe में, ब्रह्मांड में प्रत्येक जगह उपस्थित होती है। ओके, अ, क्या होती है वो? परमानेंट होती है, उपस्थित होती है कि हमारी दैवीय शक्ति हमारी क्या है यूनिवर्स में, वो क्या है एक, अ, परमानेंट है, प्रेजेंट एवरीवेयर है। जब हम यूनिवर्स में, ब्रह्मांड में देखते हैं तो हमारे चारों ओर क्या है, दैवीय शक्ति है। ओके फ्रेंड, तो इमानेंट का मीनिंग हुआ प्रेजेंट एवरीवेयर। नेक्स्ट वर्ड है हमारा एलिजिबल। तो तीनों वर्ड आपको समझ में आ गए होंगे इमानेंट के। नेक्स्ट वर्ड है एलिजिबल। एलिजिबल और इलिजिबल दोनों वर्ड आप देखेंगे, दोनों वर्ड में क्या डिफरेंस है, दोनों वर्ड का क्या मीनिंग है। ओके फ्रेंड, ये वर्ड इंपॉर्टेंट है ये भी। एलिजिबल का मीनिंग होता है योग्य होना, एलिजिबल, एलिजिबल होना, फिट टू बी चूजन, जो, अ, चूज के, अ, योग्य होता है, फिट होता है उसके लिए। ओके, कोई किसी काम के लिए जो फिट होता है, एलिजिबल होता है, हम बोलते हैं ना कि एलिजिबल है। Untrustworthy people are not eligible for responsible post. जो अनट्रस्टवर्थी पीपल होते हैं, जो अविश्वसनीय लोग होते हैं, are not eligible for responsible post, जो रेस्पॉन्सिबल पोस्ट होती हैं उसके लिए एलिजिबल नहीं होते। ओके फ्रेंड, तो आई होप वर्ड अच्छे से क्लियर हो गया होगा एग्जाम्पल से। और नेक्स्ट वर्ड है एलिजिबल, इसमें ई आता है और इसमें आई आता है। Okay friend, E L I G I B L E eligible और E I double L E G I B L E illegible. Illegible क्या होता है? That can not be read, जिसे पढ़ा नहीं जा सकता, जो अपठनीय होता है, उसे हम क्या कहते हैं? एलिजिबल बोलते हैं। I can not read this letter as her handwriting is illegible, कि I can not read this letter, मैं इस लेटर को पढ़ नहीं सकता, as her handwriting is illegible, क्योंकि एज यहाँ पर कंजक्शन है फ्रेंड्स, एज क्योंकि हर हैंड राइटिंग, उसकी जो हैंड राइटिंग है इज एलिजिबल है, अपठनीय है। ओके फ्रेंड, जो पढ़ने के योग्य नहीं है। तो आई होप आपको सभी वर्ड अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। सभी वर्ड इंपॉर्टेंट हैं, इनको नोट डाउन जरूर करिएगा फ्रेंड्स। और वीडियो आपको थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो जाते जाते लाइक जरूर करके जाना। जो चैनल पर न्यू है, जिन्होंने चैनल अभी सब्सक्राइब नहीं किया है, वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें जिससे सभी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें। फ्रेंड्स, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे सभी वीडियोस का लाभ उठा सकें। सबके लिए ये इम्पोर्टेंट है जो वर्ड्स मैं आपके लिए करा रही हूँ, सभी एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है, for all government exam. Okay friends, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। ओके फ्रेंड, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। खुश रहें, मस्त रहें और ऐसे ही आगे बढ़ते रहें। Thanks for watching, take care, bye bye.